हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Aniruddh pyda। मैं एक studio engineer as well as live sound engineer हूँ। तो आज हम लोग पहले वीडियो में देखेंगे Shure bench, workbench के बारे में। एंड मैंने काफ़ी नो बार नोटिस किया है क्योंकि मैं खुद एक रेंटल कंपनी में काम करता था, तो मैं वहाँ देखता था कि जो हमारे फेलो स्टेज technicians है और जिन्हें सीखना है बट वो सीख नहीं पाते because of language barrier, because workbench के जितने भी सारे यूट्यूब पे वीडियोस अवेलेबल है वो सारे English में हैं। एंड प्रॉब्लम ये होता है कि वो चाहते हैं सीखना बट जब भी वो यूट्यूब पे वीडियो सर्च करते हैं और समझने की ट्राई करते हैं तो वो नहीं समझ पाते because किसी किसी को English नहीं आती, शायद किसी को आती भी होगी और किसी को थोड़ी बहुत आती होगी। एनीवेज आप टेंशन मत लीजिए, मैं आपको ये पूरा Workbench के ट्यूटोरियल, Workbench का ये पूरा जो भी इसके सारे फीचर्स है, पैरामीटर्स है, ऑप्शंस है, वो मैं आपको सारे सिखा दूंगा। फ़िलहाल आपको थोड़ा कंफ्यूजिंग हो रहा होगा कि ये सब क्या है, कैसा करना है इसको, तो कोई प्रॉब्लम नहीं, मैं आपको पूरा बेसिक से सब कुछ समझाऊंगा। फ़िलहाल तो हम लोग फर्स्ट ये ट्राई करेंगे कि अगर, अगर सपोज़ आप कोई सनबर्न शो में या तो फिर आपका कोई N H seven weekender show हो रहा है और बहुत बड़ा कोई भी म्यूज़िक फेस्टिवल है और कुछ भी कोई भी शो है, कॉन्फ्रेंस है और बैंड शोज़ है जो बॉलीवुड बैंड शोज़ होता है, अगर आप वो कर रहे हो और बहुत बड़ा इन्वेंट्री आपका वायरलेस गियर का जा रहा है तो आप उसको कैसे फ्रीक्वेंसी कोऑर्डिनेशन करोगे। तो सबसे पहले हम लोग ये देखेंगे कि वायरलेस गियर को Workbench में कैसे लाते हैं। उसके लिए सबसे पहले आपको थोड़ा नेटवर्क सेटिंग्स के बारे में इसमें समझना पड़ेगा कि ये कैसा होता है। तो जैसे कि अगर सपोज़ मान लो कि अगर आपने अपना लैपटॉप कनेक्ट किया थ्रू कैट फाइव, जो स्विच में जा रहा हो, स्विच से सारे कैट फाइव के थ्रू वो सारे रिसीवर में डिस्ट्रीब्यूटेड है। अभी अगर आपको यूजुअली क्या होता है कि आपका नेटवर्क सेटिंग अच्छा है तो अगर कोई इशू नहीं है तो आप जैसे ही Workbench चालू करोगे तो आपको ये सब कुछ इन्वेंट्री में आपका वायरलेस गियर दिखा देगा। बट अगर सपोज़ मान लो कि वो कभी नहीं दिखाई दे रहा है तो उसके पीछे एक प्रॉब्लम होगा। प्रॉब्लम तो नहीं है बट एक प्रोसीजर है, नेटवर्क सेटिंग्स में जाके आपको करना पड़ेगा। तो मैं आज आपको वो सिखाऊंगा। तो सबसे पहले हम।